हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। और इस वीडियो में हम जो है rajya lok seva ayog आज इस चैप्टर में देखेंगे यहाँ पर। और पिछले हम लोग हम लोगों ने वीडियो में पिछले वीडियो में upsc से संबंधित सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हमने कवर किए थे। ओके, तो rajya lok seva ayog जो है, एक तो हम इसमें rajya lok seva ayog देखेंगे, इसके कार्य क्या हैं, इसकी संरचना क्या है, ठीक है। और इसके बाद एक बहुत इंपॉर्टेंट संयुक्त rajya lok seva ayog के बारे में भी पढ़ेंगे, ठीक है, इसी वीडियो में। तो इसको बहुत ध्यान से आप देखिएगा। तो जैसा कि अभी हम संवैधानिक निकाय पढ़ रहे हैं, तो rajya lok seva ayog यानी state PSC जो है वो भी एक संवैधानिक निकाय है या संस्था भी इसे कह सकते हैं। तो ये एक संवैधानिक संस्था या निकाय है। और जैसा कि upsc जो है उसका संविधान में कहाँ पर जिक्र किया गया, कहाँ पर उसका वर्णन किया गया, भाग चौदह में ही। तो upsc के साथ ही साथ state PSC का भी वर्णन जो है संविधान में भाग चौदह में ही किया गया है, संघ लोक सेवा आयोग के साथ साथ। और जो कि अनुच्छेद 315 से 323 तक, 315 से लेकर 323 तक upsc और state PSC दोनों का ही उल्लेख संविधान में किया गया। तो इन अनुच्छेदों को आप याद रखें कि 315 से 323 तक भाग चौदह में, ठीक है। मेंस में लिखने के लिए आप वहाँ पूछा जा सकता है और या फिर प्रीलिम्स में भी। इसके बाद है कि आयोग की संरचना, मतलब इसमें कितने सदस्य होते हैं तो और कैसे गठन होता है इसका। rajya lok seva ayog में एक अध्यक्ष होता है और अन्य सदस्य होते हैं जिन्हें राज्य का राज्यपाल नियुक्त करता है। और हमने upsc में देखा था कि upsc में कौन नियुक्त करता है, राष्ट्रपति महोदय उन्हें नियुक्त करते हैं। लेकिन राज्य के मामले में state PSC में जो है वो राज्य का राज्यपाल नियुक्त करता है अध्यक्ष एवं सदस्यों को। अच्छा, संविधान में जो है सदस्यों की संख्या नहीं दी गई है कि कितने सदस्य होंगे, तो सदस्यों की संख्या निर्धारित करने का अधिकार किसके पास है, राज्यपाल के विवेक पर निर्भर है। राज्यपाल महोदय निर्धारित करेंगे कि कितनी सदस्य सदस्यों की संख्या रहेगी इसमें। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है कि आयोग के आधे सदस्यों को केंद्र सरकार या राज्य सरकार के अधीन कम से कम दस वर्ष का कार्य करने का अनुभव होना चाहिए। तो ये जो है पात्रता, ये योग्यता upsc के सदस्य और अध्यक्ष अध्यक्षों में भी होनी चाहिए। यहाँ पर सिर्फ सदस्य की बात कही गई है कि आधे सदस्य जो हैं वो केंद्र सरकार या राज्य सरकार के अधीन कम से कम दस वर्ष उन्होंने काम किया हो। ओके, इसके बाद है कि अध्यक्ष एवं सदस्यों की सेवा शर्तें, सेवा की शर्तें निर्धारित करने का अधिकार राज्यपाल को दिया गया है और upsc के मामले में राष्ट्रपति को दिया गया था। तो ठीक है, हम जहाँ ज़रूरत होगा हम upsc के बारे में भी आपको बताते रहेंगे। इसके बाद है कार्यकाल, ये थोड़ा इंपॉर्टेंट है, यहाँ ध्यान से आप देखिएगा डिफरेंस upsc और state PSC में।
जो अध्यक्ष और सदस्य यानी rajya lok seva ayog के अध्यक्ष और उसके सदस्यों का कार्यकाल छः वर्ष का होता है या बासठ वर्ष की आयु, जो भी पहले हो। लेकिन यूपीएससी में हमने देखा था कि छः वर्ष या पैंसठ वर्ष की आयु, तो इस इसको आप याद रखें कि यूपीएससी में पैंसठ वर्ष और state PSC में बासठ वर्ष तक के लिए। इसके बाद है कि इनकी नियुक्ति तो राज्यपाल करते हैं, लेकिन त्यागपत्र किसे दे सकते हैं ये, यानी अध्यक्ष और सदस्य राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष और सदस्य अगर अपना त्यागपत्र देना चाहें तो वो किसे दे सकते हैं, वो राज्यपाल को ही दे सकते हैं। अच्छा, इन्हें पद से हटा कौन सकता है? इस पूरे वीडियो में, इस लेक्चर में अगर सबसे इंपॉर्टेंट कोई पॉइंट है तो वो ये पॉइंट है, इसको बहुत ध्यान से देखिएगा। भले ही राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष व सदस्यों की नियुक्ति राज्यपाल करते हैं, लेकिन इन्हें केवल राष्ट्रपति ही हटा सकता है। ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, राज्यपाल नहीं। अर्थात इनकी नियुक्ति तो राज्यपाल ही करते हैं, लेकिन इनको पद से सिर्फ राष्ट्रपति महोदय ही हटा सकते हैं। और राष्ट्रपति ऐसे नहीं हटा सकते, एक संवैधानिक प्रक्रिया है, उसी के आधार पर ही हटाया जा हटा सकते हैं उन्हें। जो प्रक्रिया जिन आधारों पर संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष व सदस्यों को हटाया जाता है, उन्हीं आधारों पर राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष व सदस्यों को भी हटाया जाता है। तो वो आधार क्या है? तो जैसे कि अगर अध्यक्ष या सदस्य कोई अगर दिवालिया घोषित कर दिया जाता है, या फिर अपनी कार्यकाल के दौरान किसी अन्य वैतनिक नियोजन में लगा हो, ये सब हम लोग जो है यूपीएससी के चैप्टर में हम लोगों ने कवर किया था, वही यहाँ पर भी है। या फिर वो मानसिक रूप से और शारीरिक रूप से असक्षम, उसके असक्षमता हो उसके अंदर कार्य करने की, तो भी जो है राष्ट्रपति उन्हें हटा सकते हैं। इसके अलावा एक और प्रक्रिया है, इसके अलावा राष्ट्रपति राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष या अन्य सदस्यों को उनके कदाचार के कारण भी हटा सकता है, यानी कदाचार या दुर्व्यवहार के कारण भी राष्ट्रपति उन्हें हटा सकते हैं। लेकिन यहाँ पर भी ऐसे नहीं, डायरेक्ट नहीं हटा सकते। इसके लिए भी इस प्रकार के मामले यानी ऐसे मामलों को जांच के लिए उच्चतम न्यायालय भेजना होता है। यदि जांच के बाद उच्चतम न्यायालय हटाने का परामर्श देता है तो राष्ट्रपति आयोग के अध्यक्ष व अन्य सदस्यों को हटा सकता है। ठीक है, और यही प्रक्रिया यूपीएससी के अध्यक्ष और सदस्यों के लिए भी हम हम लोग हम लोगों ने देखी थी। संविधान के अनुसार उच्चतम न्यायालय द्वारा इस मामले में दी गई सलाह राष्ट्रपति के लिए बाध्यकारी है। तो जैसा कि यूपीएससी के मामले में हम लोगों ने देखा था, मतलब राष्ट्रपति को हटाना ही पड़ता है अगर सुप्रीम कोर्ट जांच के बाद अगर परामर्श देता है तो। अब बात करते हैं आयोग के कार्य। कार्य क्या है आयोग के, राज्य लोक सेवा आयोग के कार्य। एक तो इनका कार्य है कि राज्य सरकार में नियुक्ति के लिए परीक्षाओं का आयोजन करना, ठीक है, तो एक तो पॉइंट ये हो गया। कुछ जो इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं वो यहाँ पर हमने लिखे हैं। राज्यपाल द्वारा निर्देशित किसी विषय पर सलाह देना, यानी सलाहकारी संस्था के रूप में भी राज्य लोक सेवा आयोग कार्य करती है, ठीक है, ये आयोग कार्य करता है। तो ये राज्यपाल को जो सलाह देती है सलाह देता है जो rajya lok seva ayog, वो अनुच्छेद 320 में इसका वर्णन किया गया। तो ये ये जो है कभी कभी पूछ लेते हैं, जैसे यूपी पीसीएस या state PSC के जो एग्जाम्स होते हैं उनमें अनुच्छेद वगैरह पूछ लेते हैं, तो 320 आप याद रखें इसको। इसके बाद है राज्य विधानमंडल द्वारा rajya lok seva ayog को राज्य की सेवाओं से संबंधित अतिरिक्त कार्य प्रदान किए जा सकते हैं। यानी राज्य का विधानमंडल rajya lok seva ayog को अतिरिक्त सेवाओं से संबंधित कोई कार्य सौंप सकता है। राज्यपाल को प्रतिवर्ष आयोग द्वारा किए गए कार्यों का प्रतिवेदन देना एक ये भी कार्य है। यानी प्रतिवर्ष आयोग द्वारा जो कार्य किए गए हैं उसका प्रतिवेदन ये किसको सौंपते हैं? राज्यपाल को ही सौंपते हैं। कौन? rajya lok seva ayog जो है। संवैधानिक संरक्षण प्राप्त है। इसके बाद ये इसके बारे में भी जान लेते हैं कि किस प्रकार से इन्हें संवैधानिक संरक्षण प्राप्त है। rajya lok seva ayog जितने भी हैं देश भर में उनके बारे में बात कर रहे हैं। तो एक तो rajya lok seva ayog के अध्यक्ष और सदस्यों को पदावधि की सुरक्षा प्राप्त है, यानी इन्हें सिर्फ संवैधानिक जो प्रक्रिया है उसी के माध्यम से इनको इनके पद से हटाया जा सकता है, अन्य किसी माध्यम से इनको हटाया नहीं जा सकता है। इसके बाद है नियुक्त के बाद सेवा शर्तों में कोई अलाभकारी परिवर्तन नहीं किया जा सकता। ठीक है, ये सब हमने upsc के लिए भी पढ़ा था। इनके वेतन एवं भत्ते जो हैं वो राज्य की संचित निधि पर भारित होते हैं और विधानमंडल में इस पर मतदान नहीं होता इस मामले में। और upsc के अध्यक्ष और सदस्यों का के जो वेतन भत्ते और उनके उनकी पेंशन जो है वो संसद मतलब कि भारत की जो संचित निधि है उस पर भारित होते हैं। ठीक है, इसके बाद है rajya lok seva ayog का अध्यक्ष कार्यकाल की समाप्ति के बाद लोक सेवा आयोग का अध्यक्ष या सदस्य एवं अन्य rajya lok seva ayog का अध्यक्ष बन सकता है, लेकिन भारत सरकार या किसी राज्य सरकार के अधीन नियोजन का पात्र नहीं होता। तो इसका मतलब यहाँ पर यह हुआ कि जब कोई rajya lok seva ayog का अध्यक्ष जो है अगर उसका कार्यकाल समाप्त हो जाता है तो वो क्या दोबारा अध्यक्ष या सदस्य कुछ बन सकता है? तो यहाँ पर दिया गया है कि rajya lok seva ayog का जो अध्यक्ष है जब उसका कार्यकाल समाप्त हो जाता है तो वो upsc का अध्यक्ष बन सकता है या upsc का सदस्य बन सकता है एवं अन्य किसी rajya lok seva ayog का अध्यक्ष भी बन सकता है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको थोड़ा अच्छे से समझ लें। लेकिन नौकरी नहीं कर सकता ना तो भारत सरकार या किसी राज्य सरकार के अधीन। ठीक है, और एक पॉइंट ये भी है यहाँ पर आप ध्यान रखें जो यहाँ पे इम्पोर्टेंट था कि इसके जो सदस्य हैं, rajya lok seva ayog के सदस्य जो हैं वो अध्यक्ष बन सकते हैं rajya lok seva ayog के किसी भी उसके, और या फिर upsc के भी अध्यक्ष या सदस्य बन सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर अध्यक्ष या सदस्य आप कर लीजिएगा। इसके बाद इसके बाद है राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष या सदस्य को उसके कार्यकाल के बाद पुनः नियुक्त नहीं किया जा सकता, अर्थात दूसरे कार्यकाल के लिए योग्य नहीं है। इसका मतलब ये हुआ कि अगर कोई अध्यक्ष है rajya lok seva ayog का तो वो दोबारा अध्यक्ष rajya lok seva ayog का नहीं बनाया जा सकता, upsc का बनाया जा सकता है। या फिर सदस्य है तो वो दोबारा सदस्य नहीं बनाया जा सकता, अध्यक्ष बनाया जा सकता है, मतलब दोबारा उसी पद के लिए कार्यकाल के लिए योग्य नहीं होता है। ठीक है, अब इसी चैप्टर में एक बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ पर बात है कि संयुक्त राज्य लोक सेवा आयोग की भी व्यवस्था की गई है, तो उसको भी यहाँ पे समझ लेते हैं थोड़ा सा दो मिनट के लिए इसी के साथ साथ ही साथ। और यानी joint state public service commission, देखो दो या अधिक राज्यों के लिए संविधान में संयुक्त राज्य लोक सेवा आयोग की व्यवस्था की गई है, लेकिन यहाँ पर एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि संयुक्त राज्य लोक सेवा आयोग का गठन राज्य विधानमंडल द्वारा पारित संकल्पों के अनुसरण में संसद द्वारा किया जाता किया जाता है। तो इस तरह संयुक्त राज्य लोक सेवा आयोग एक सांविधिक निकाय है, न कि संवैधानिक। हालांकि हम लोग अभी संवैधानिक निकायों के बारे में पढ़ रहे हैं, लेकिन यहाँ पे चूंकि बात आ गई है state PSC की, तो इसलिए साथ ही साथ इसको भी कवर कर लेते हैं यहीं पर। लेकिन आप एक चीज़ एक चीज़ का ध्यान रखेंगे कि संविधान में व्यवस्था तो की गई है, संविधान में लिखा है कि अगर आवश्यकता है तो संयुक्त राज्य लोक सेवा आयोग का गठन किया जा सकता है, लेकिन वो संसद द्वारा किया जा सकता है। तो अब जब जब संसद इसका गठन करती है तो इस प्रकार से ये एक सांविधिक निकाय है, ना कि संवैधानिक। तो सांविधिक और संवैधानिक में अंतर जो है वो हम पहले चैप्टर में कवर कर चुके हैं, क्या अंतर होता है, तो जो लोग अगर आपने नहीं देखा तो वो देख सकते हैं। तो जो संयुक्त राज्य लोक सेवा आयोग होता है, इसके सदस्य और अध्यक्ष की नियुक्ति कैसे होती है और उनको कैसे उनसे पदमुक्त किया जा सकता है, तो वो यहाँ पर दिया गया है। इनकी नियुक्ति यानी अध्यक्ष और नियुक्त सदस्यों की नियुक्ति जो है वो राष्ट्रपति द्वारा ही की जा की जाती है, और इनका कार्यकाल भी जो है वो छः वर्ष या बासठ वर्ष की आयु जो भी पहले हो तक होता है। इनके सदस्य जो है वो राष्ट्रपति को ही अपना त्यागपत्र दे सकते हैं, कभी भी कार्यकाल से पहले भी। अध्यक्ष एवं सदस्यों को किसी भी समय राष्ट्रपति द्वारा हटाया जा सकता है। ठीक है, तो इनको हटा कौन सकता है? राष्ट्रपति ही हटा सकते हैं। सेवा एवं शर्तें, संयुक्त राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष और सदस्यों की सेवा शर्तें और पेंशन निर्धारित करने का अधिकार किसको है? सेवा शर्तें निर्धारित करने का अधिकार किसको है? राष्ट्रपति द्वारा ही निर्धारित की जाती हैं ये भी। और ये अपना वार्षिक प्रतिवेदन जो है वो, ये इंपॉर्टेंट है यहाँ पर, संबंधित राज्यों के राज्यपालों को ही ये प्रस्तुत करते हैं, देते हैं अपना वार्षिक प्रतिवेदन। यानी जिन जिन राज्यों के लिए ये बनाया गया है ज्वाइंट पब्लिक सर्विस कमीशन, तो उन उन राज्यों के राज्यपालों को ये वार्षिक प्रतिवेदन अपना सौंपते हैं। तो ये भी आप थोड़ा सा देख लें अच्छी तरीके से। तो दोस्तों ये वीडियो कैसा रहा आप हमें ज़रूर बताएं कमेंट में जो है, और इस वीडियो को लाइक करें और इसको शेयर करें। अगर आप इस चैनल पर नए आए हैं तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब ज़रूर करें। अगर आप इस इसकी pdf चाहते हैं तो आप हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखी है वहाँ से, और वहाँ आपको मैं इसकी pdf आपको प्रोवाइड करा दूँगा। तो दोस्तों ये वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।